तो एक जो टॉपिक है कि बाइंग ए फ्लाट तो वैलुसित कैसे चेक करोगे ठीक है येस मेरा पीछे बैक्राउंड देख रहा होगे तो इसे रेंटेड हाउस मैं पुने मेरा था हूँ हड़ापसर करके रिया है जो कि ठीक ठीक प्राइम एरिया है इधर में आईटी कंपनी हैं तो फूने में देख़ोगे तो दो साइड है एक हिंजवाडी साइट अईटी कंपनीज हैं और हडपसर खराडी जिसको बोलते हैं इधर में लेक मगरपट्टा एक बड़ा एलिया हो गया और खराडी साइड हो गया ये खराडी और मगरपट्टा दुनों आपस में फूट जहते हो तो हर चीज में उसमें कुछ गरदी का गिरता जाए त्यब्रक घरक आप खरिद हो क्यां तो नहीं करो र काकुल बहुत आपको शिन याशै प्लmos aimed जैसे टेक एक्जाम्पल, सिंपल से एक्जाम्पल लेता हूँ आपको, तब आपको एक अच्छे से आपको एक आइडिया आएगा, जैसे टेक एक्जाम्पल आपको HDBC bank, ठीक है, HDBC bank, मैं क्यूं हूँ ये HDBC bank का नाम ले रहा हूँ, इसको आपको फिर समझ में आएगा, ठीक ब्रॉट इन, यह बहुत उच्छी वेबसाइट है, आपको किसी स्टाक के बारे में जानना होतो, HDBC bank में जा रहा हूँ, आपको एक चीज में दिखाने जा रहा हूँ, ठीक है, तब आपको एक आइडिया लगे कि मैं कहना कहा चाह रहा हूँ, तब आपको एक आइडिया ल वी जो स्टाक प्रैसस था, नें रवाट 13o economist से 1300 था, ठीक है, 1300 प्रैस था, आज के रहे में कितना है, 1600 से थुड़ा कम है, मतलब के पीछले थीन साल में, कितना 300 पा के बड़ा है, ठीक है, ठीक है, अच्छा अब इसका हम प्रॉफित देखते हैं, कि प्रॉफित कैसे इह दिनों में प्रॉफिट कैसे ग्रू हुआ है ठीक है दूसी तीम्स का लिए 2019 से ले रहा हूं 2019 में मार्च के मार्च के ले रहा है तो नेट प्रॉफिट था 22,000 ठीक है फिर 2020 होगे 27,500 से बढ़ गया फिर नेक्स फिर करीब करीब 35,000 से करीब बढ़ गया तो 38 हो गया फिर उसके बाद सीरे कितना से बढ़ा है नेरबाउट 8,000 से आठ हजार करोड से तो देखो कि प्रॉफिट डबल हो चुगा है इस मार्च से प्रॉफिट जो है कि प्रॉफिट तो डबल हो गया अब एधी प्रॉफिट एजडीशी बैंका डबल हुआ तीन साल में थ्री यर्स में ठीक है लेकिन जो स्टाफ प्राइस है वो नियर बॉट थर्टीन हंडड़ से शिक्टीन हंड़ इड़ा राइट ऐसे क्यों होता है कि प्रॉफिट आपको इतना तैजी से नमीड़ा हैं लेकिन जो प्रॉफित बहुत तैजी से बढ़ा लेकिल स्टाफ प्राइस ने मड़ता है। क्योंकि ا этого करब नहीं है सतोपर नहीं है यह गलत है नहीं एकत्व सही है यह मनंहें इतने लोगों का थिसमें होता क्या है कि तो efficiency बोड़ेगे, किसी भी चीज की efficiency भोलोगे, कि जब आदी पैसे लगा रहे हैं, there are like millions of investors of HDC bank, including giants, giants भी इसमें पैसे लगाते हैं, जिनके इसमें मनें 10-10 आपोर, 20 बिसमें और ऐसे पैसे लगे होगे हैं, अब क्या वो लोग पागल हैं, ठीक है, तो ऐसे नहीं है, ठीक है यह बता रहा है, कि आगे कुछ प्रावलम से efficiency bank है, जिसके खाण इतना आगे नहीं जा रहा है, कुछ प्रावलम देखता है, जिसे एक प्रावलम होता है, कि जो इनका तेजी से, इतना तेजी से मालों की growth नहीं हो सकता है, या फिर ऐसे मानके चलते हैं, कि यार देखो, बह काफी पूर थी, in comparison to like ICC bank especially, तो वहां भी काफी पैसे खर्च होंगे, या FHR risk समझ लो इसको, जनसे सोच रही है जनता, अभी HDFC के merge होने के बाद, अब लोगों को लग रहा है कि नहीं, देखो यार, ठीक है, merge दो हो गया, profit भी बढ़ेगा, eventually efficiency बढ़ेगी, लेकिन at the same time, CRR बहुत रखना पड़ेगा, इसे लार रखना पड़ेगा, तो उसके लिए बहुत से deposit में को जो करना पड़ेगा, बहुत deposit लेगा, अब वोई घर के case में क्या हो रहा है, अब कल का एक case बगाता हूँ, real time case, यहाँ पे एक है, उसको बोलते हैं क्या, वीजे का है, वीजे यस्विल औरिजान्तो करके project है, आप जाकर उसको खो सकते हैं, वरसिन औरिजान्तो, वीजे का औरिजान्तो project का कहाँ पे खराडी में, दो tower का, A और B का, A और B टावर का हुने वाला है, मेरे को कल एक broker मुने call किया, उस वरकर से मेरे पले connected था, तो B building में, उसने एक flat मेरे को बताया, कितने का, 92 lakhs, ठीक है, 92 lakhs, ready to position वाला है, 2 BHK है, ठीक है, और ये क्या है, करीब, exactly to be precise 725 square feet, ठीक है, यही उसका configuration है, अब इस flat को, अब देखते हैं कि इस flat का, हम उस market में, खराडी के market में, कितना का rend कर सकते हैं, ठीक है, कितने वे rend कर सकते हैं, तो हम आते हैं, इस पे, 99 acres.com, ठीक है, कि एक similar type का, जो अगर हम rend करने जा रहे हैं, तो rend कितने का मिलेगा, बुखर आडी, मैंने डाल दिया, यहाँ पर कर दिया, मैंने, search, ठीक है, अगर कोई typical जो, जेन स्टेट है, इससे, नियर अबाउट, अगर के दूरी पे है, यह 32,000 का मिल रहा है, 32,000 का फ्लैट कोई को अरेंड कर रहा है, दूसरे कहीं चले जाओ, यह उसी का, एचुली देखो, यह थोड़ा से बढ़ा ही है, यह फ्लैट, 725 से थोड़ा बढ़ा है, फ़रेस कांटे है आदो, यह बड़े फ्लैट होते हैं, देखो, यह थे 1340 स्क्वार फीट में ताया है, यह काफे बड़े-बड़े फ्लैट है, और यहाँ पर मनमाना पैसे चलता है, पंसील बहुत है, मैंने दो कोड़स उपर के फ्लैट फंसी में होते हैं, इसलिए में इ 35,000 का है, बुलमोहर पार्गी, उससे काफी नज दिखे, 30,000 रुपे में दो बीज के मिल रहा है, रेंट, ठीके, फॉरे स्टेज भी उसके नज दिखे, 36,000, प्लैटिनो एटारों में यह भी 32,000 की बात कर रहे है, नियाती लेजिया, 32,000 की 43,000 है, ठीके, एलकॉन अना कह चा रहा हूँ, के आपको जो रेंट है, इस फ्लैट का जो रेंट है, ठीके, जब आप रेंट करने जाओ गई, तो मैंने यह फ्लेट देखा हूं, इसका रेंट आपको एक मैक्स आपको 30,000 से कोई ज्यादा नहीं देगा 30,000 कुर्पया करीब आपको कोई रिंट देगा हमने अपर साइड में लिया है कि 30,000 रिंट वहाँ पे आपको मिलेगा अब 30,000 रिंट हम इसको 92 को 90 बना ले रहे ताकि इसको चल्ड़ा मैं एक दूसरा पेज बना लेता हूँ ताकि आपको मैं समझा पहूँ ठीक है तो मैं लिखा कि 90,000 आपने 90,000 आपने पे कर दिये वन साट में और इससे हुआ क्या आपको जो यहां पर मैं मैं बनाता हूँ कि एक साल में आपको कितने पैसे मिलेंगे तो 30,000 में से मैं एक पांच ज़दर काड़ी देता हूँ ठीक है तो 25,000 करीव आपको हाथ में आएगा ठीक है 25 ज़ार पर आपने हाथ में आएगा इसमें हमने किया कि पाच ज़ार मैंने मेंटिनेंस होगा रहा को काट लिया ठीक है तो पचीज ज़ार इंटू बार कितना हो जाएगा यह हो गया अपको यह हो गया और यह हम इसका वह देखें इंट्रेस्ट तो हम 9% की हिसाब से अगर आप लिया है लोन पे तो कितना आता है एट पॉइंट वाइन लैक्स हो ओने नहीं माल लिया एट लैक्स तो हमको मानलो कि एक प्लस हमारी property की price हो गई एक कितना 94.5 lakhs हो गई मतलब कि एक हमको 4 lakh रुपय का एक profit हो गया 4.5 lakhs ठीक है ओके अब next year मानलो कि मैं भी इसको बेचना चाहता हूँ कि 94.5 lakhs का flat है मैं बेचना चाहता हूँ तो कोई अगला आएगा तो उसको एक 7% यहां पर registration cost है तो 94 lakhs का 7 lakhs ले गए तो comes about near about 6.5 lakhs ठीक है तो मतलब अगला को जिसको खरीदने आएगा उसको मेरे को उसको देना पड़ाएगा एक करोड ठीक है एक करोड 01 lakh रूपीज उसको देगा तब मेरे को क्या हुआ यह दी एक करोड धी एक करोड लाख रूपया वह मेरे को जो लख दिया तो मैं ओफ ले पाएगा थीक है अब तब मेरे को कोई लाभान नहीं हुआ, कोई किसी भी तरीके का मेरे को फाइदा नहीं हुआ, एक साल के बाद मैंने बेचा तो, एक साल के बाद मैं कितने बेच रहा हूँ, 11 लाक रुपय ज्यादा मैं बेच रहा हूँ, तब भी मेरे को मैं बोल रहा हूँ, कि मेरे को फाइदा किता हुआ, तो जीरो, जीरो फाइदा हुआ, ओके समझ में आई बाग, जीरो फाइदा हुआ मेरे को, अब हम जगर नेक्स साल जाए, कि चलो यार एक साल और रूप जाते हैं, मानलोक अगली साल प्रपर्टी आपकी पांच लाग रुपई से और बढ़ गई, ठीक है, पांच लाग रुपई से मिल गया हाथ में, तो अब इस बार कितना लाउस हुआ, करीब करीब मेरे को, इस बार 4,70,000 का, 4,70,000 का मेरे को लाउस हुआ, अब मैं 4,70,000 मतब, अब मैं 1.5, सरी, 1.05 CR में मैं बेचूंगा, प्रपर्टी, तब जग अगली साल मेरे को, दूसरी साल में मेरे को कोई घाट लगाने होगा, अब 1.05 में जगर बेचने जा रहा हुँ, तब 7% किसी को और दिना पड़ेगा, समझरे मैं क्या करने जा रहा हुँ, कि हर साल आप, हर साल आप, लाक्स मारे जा रहे हो, अच्छा, हमने ये भी डिसकाउंट नहीं करा, दो चीज़ हमने डिसकाउंट नहीं क ठीक है, 90% का 12% वीचर बन देल, तब उत एक लास मारी रहे, उतना एक लास मार रहे, उतना उपरचनिटी का स्टाप की जा रही है, तो भाई, किधर से फाइदा हुआ, कैसे आपको लग रहा है, कि positive cash flow होगा नहीं, एक सुनील तुलसियान है, जो कि कनड़ा में बहुत बेच रहे हो आज तक, उनका वीडियो है, आपको उसमें जाके नाम डालोगे, तो आपको मिल जाएगा, उनका नाम है सुनील तुलसियानी, ठीक है, यह बोलते हैं, कि जब आप property खरतने जाओ, तो दो चीज देखो, पहला चीज क्या है, पहला चीज आप देखो, कि जगर वहाँ पे सारे लोग, जगर मालोग के लग रहा है कि 90 lakhs की property है, ठीक है, तो तुमको मिलना चाहिए, लेस देन 80 lakhs में, तुमको कुछ तो फायदा होना चीए न, वहाँ पे, लेते लेते आपको कुछ फायदा होना चीए, जगर मालोग की यह नहीं हो रहा है, तापकि property ऐस than rent, आपको जो rent से EMI कम हो जाना चाहिए, ठीक है, कम होना चाहिए, तब ही आपका positive cash होगा, तो वह बहुते है कि positive cash हो, दोनों में से कोई तो एक चीज होना चाहिए, यह दोनों ही नहीं हो रहा है, ठीक, उस broker से में बहुता कि यार बेरको 80 lakhs रुपे में देदो, वह देग इतना पैसा कमाएंगे, कहां से, कैसे ऐसे लोग सोचते हैं, ठीक है, जो बंदा एक्चली 90 lakhs में बहुत जादा money नहीं कमा रहा होगा, कि near about मुझे लगता है कि वो 68 से 70 lakhs में, वो 220 के BK थे उस time पे, ठीक है, अब यह हो गया करीब करीब 4 साथ, 4 years हो गया, तो 4 years में तिया वो बंदे ने 30 वरसे जगर बढ़ा, तो समझो कि 21 लाख रुपय उसने करीब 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 इंट्रेस दिया होगा, 70 लाख का प्रपरटी अब बूक करते हो, 4 साल जगर, 4 साल बाद आपको मिलता है, तो आप उसमें अल्री 21 लाख रुपय करीब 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 आप देख चु पैसे कमाया, उसका जो पैसा लगाया, उसने उस पैसा 0 कमाया, 4 साल में राफा दपा हुआ, कोई पैसे नहीं गणा, जितने पैसे लगाये, इंट्रेस्ट दिये, इंट्रेस्ट ही नहीं निकाल पाएगा, 90 लाख से नीचे बेचाएगा तो, और दिगर मैं खरिदने जाओ तो सेम वही बात होई न, को मैं दूसमें से एक भी पैसे नहीं बचा पाऊंगा, तो फिर इंवेस्टमेंट किस हिसाब से, कैसे लोग सोचते हैं कि ये इंवेस्टमेंट है, ठीक है, तो जब भी आपको प्रपरटी खरने हो, आप पिंस्योर को और ये दो चीजें जो, दो भी प्रपरटी करते हैं, तो देखो, कि आप जो ओहां का rate होना चाहिए, उससे आपको कितना कम में मिल जा रहा है, ठीक है, तभी आप प्रपरटी मन लेए, नहीं तापकि प्रपरटी इस होने चाहिए, आपका ये माई rate से कम होनी चाहिए, ताकि आपका पास positive cash flow हो है, ठी यह property मैं ही खरिदनी चाहिए ठीक है इस हिसाब सब देखोगे तो majority आप जो properties हैं खराडी में समझो की काफी बंगी है काफी बंगी है तो आप किसको बनता है कि कौन आपनी मने किसको खरिदना चाहिए कोई ने कोई खरिद रहा है तो investment की हिसाब से अब खरिदने जा रहे हो investment क हिसाब से investment के यगर हिसाब से आप सोचे हो तो इक भीगनो मत खरिदो प्लीज नहीं है आप पूरा भ्याना क्लास मारने जा रहे हैं ठीक है लेकिन जगर आप ओन के लिए खरिदने जाते हो आपको लगता है कि मेरे को खराडी में ही अब बसना है लाइप मुझे यहीं काट टो नहीं है तो इस अब करत्या में खरीद रहे हो आपको रहना है उदर में रहना है तो आप वैसे खरीदो इन दम घरिंज मार्क है बिल्कुल जा के खरीदो क्योंकि प्रापर्टी के प्राइस तो बढ़ने ही है तीजी नहीं बढ़ेगी ओही प्रुक जाएगी आप पैस नहीं बनाओगी, investment के साथ से, पैसे जब भी जोड़ो के तो नहीं आएगा, लेकिन आपको रहना है, तो धरी धरी तो आपको आपको rent जो जो जोगा, ऑनाफोरडबल ही होता जाएगे न, कितना rent देपाओगी हर साथ, अजया रहना है ही आपको, तो फिर rent पे रहने के कोई मत आपको कुछ अलग आपको आपका कुछ दिस्क्रिप्रेंट भी हुआ है तो प्लीज डू कमेंड और सब्सक्राइब एंड व्यू दिस चैनल थैंक यू